हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा आठवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 29 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 19 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट में हम घनमूल की शाब्दिक समस्याओं के बारे में जानेंगे, ठीक है। देखो, हमने घनमूल क्या होता है ये हमने पहले ही पढ़ लिया है, वर्कशीट नंबर 28 और 27 में किया था, ठीक है। आज उसकी कुछ जो वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं उसके बारे में जानते हैं। यहाँ पर आपको ना दो केस दे रखे हैं, एक प्रिया की कक्षा की घटना दे रखी है, ठीक है, और एक रिया की कक्षा की घटना दे रखी है। तो पहले हम ये दोनों घटनाएं देखते हैं, उसके बाद जो क्वेश्चन हमें दे रखे हैं वो करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखते हैं कि प्रिया का क्या है। यहाँ पर लिखा है, आज हमारी टीम ने क्षेत्रीय स्तर पर मेंटल मैथ्स प्रतियोगिता को जीत लिया है। सविता ने जितने प्रश्नों का उत्तर सही दिया, मैंने सविता से दुगने प्रश्नों का और मेघा ने सविता से तीन गुना प्रश्नों का उत्तर सही दिया है। हम तीनों के बताए गए सही उत्तर का गुणनफल 162 है। अब तुम बताओ कि किसने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया। देखो है क्या, पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। हुआ क्या था, एक मेंटल मैथ्स की प्रतियोगिता थी, ठीक है ना। अब उसमें तीन गर्ल्स हैं, एक सविता, दूसरी है यहाँ पर हमारे पास प्रिया और तीसरी है मेघा। तो प्रिया क्या बोलती है कि सविता ने जितने भी प्रश्नों का उत्तर सही दिया ना, मैंने उससे दुगने दिए। तो इसका मतलब अगर सविता ने पांच प्रश्नों का सही उत्तर दिया तो प्रिया ने इसका दुगना दिया होगा, तो इसको दो से गुना कर दूं तो उसने दस प्रश्नों के उत्तर सही दिए। और जो तीसरी गर्ल है मेघा, उसने उसके तीन गुना प्रश्नों के उत्तर सही दिए। किसके तीन गुना? प्रिया के नहीं, सविता के। तो सविता ने तो पांच दिए थे ना, तो इसका तीन गुना कितना होगा, इसको तीन से गुना कर दो, पंद्रह हो गया, ठीक है ना। तो ये तो मैं आपको सिर्फ एक उदाहरण देके बता रही हूँ, ठीक है। अब वो कह रहा है कि इन तीनों ने जो प्रश्नों के सही उत्तर दिए, अगर मैं उसका गुणनफल करूं, मतलब कि अगर मैं उन तीनों को मल्टीप्लाई करूं तो मेरा 162 आएगा। तो फिर बताओ तीनों ने सही उत्तर कितने कितने दिए, वो हमको बताना है, ठीक है। तो हमने पता है क्या कर लिया, हमने माना कि सविता ने सही उत्तर पी दिए, तो फिर प्रिया ने तो उसका दुगना दिया था ना, तो फिर प्रिया ने कितने दिए होंगे, टू पी। इसको टू से इंटू कर दिया, जैसे मैंने फाइव को टू से इंटू किया तो टेन आया, ऐसे मैंने पी को टू से इंटू किया तो टू पी आ गया, ठीक है ना। और मेघा ने कितना दिया था, इसका तीन गुना, तो जब मैंने फाइव को थ्री से इंटू किया तो फिफ्टीन आया था ना। अब ऐसे ही मैं पी को थ्री से इंटू कर देती हूँ, थ्री पी आ जाएगा, ठीक है। अब इन तीनों का अगर मैं गुणनफल करूं, मतलब p into two P into three P करूं, तो मेरा आंसर आएगा वन सिक्सटी टू। यही क्वेश्चन में मुझसे कह रहा है वो। अब इन तीनों को अगर हम इंटू करें तो मेरा आ जाएगा सिक्स पी क्यूब। यहां से मैंने ये पी क्यूब यहीं छोड़ दिया और सिक्स को मैं नीचे ले गई, क्योंकि ये मल्टीप्लाई का था, इधर आके डिवाइड का आ गया, तो ये आ गया ट्वेंटी सेवन।
अब मैंने क्या किया, देखो यहाँ से जैसे ही मैंने एक क्यूब हटाया ना तो ये 27 रूट में चला गया, लेकिन यहाँ पर थ्री आएगा। क्यों? क्योंकि इस बार हमें घनमूल निकालना है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इस 27 के गुणनखंड लिख देते हैं यहाँ पर। तो कैसे लिखेंगे, तो three into three into three. अब आपको पता है जब घनमूल निकालना होता है तो तीन का एक पेयर बनता है, एक जोड़ा बनता है ना, और उसके बाद ये एक बाहर आ जाएगा, तो पी आपके पास थ्री आ गया। इसका मतलब सविता ने सही उत्तर कितने दिए, तीन दिए, तो फिर प्रिया ने कितने दिए होंगे, इसके दुगने दिए थे ना, तो थ्री को टू से इंटू कर दिया, सिक्स आ गया। और मेघा ने कितने दिए थे, इसके कितने थे, तीन गुना थे, तो उसको तीन से इंटू कर दो, थ्री थ्री जा नाइन, तो मेघा ने नौ आंसरों का उत्तर सही दिया, ठीक है। तो ये घटना थी किसकी, प्रिया की कक्षा की। चलिए अब देखते हैं रिया की कक्षा की क्या घटना है। यहाँ पर लिखा है, रिया दीदी हम सभी ने आज प्रधानमंत्री राहत कोष में कोरोना पीड़ित लोगों की सहायता के लिए कुछ धनराशि दान देने का निर्णय लिया। मैंने जितने रुपए दान दिए, मेरी कक्षा के उतने ही बच्चों ने मेरे बराबर रुपए दान दिए और मेरे विद्यालय की कुल उतनी ही कक्षाओं ने मेरी कक्षा के बच्चों के बराबर धनराशि को दान दिया। इस प्रकार कुल थ्री थ्री सेवन फाइव एक एकत्र हुए। अब आप बताइए कि मैंने कितने रुपए दान दिए और मेरी कक्षा में कुल कितने बच्चों ने रुपए दान दिए और मेरे विद्यालय की कुल कितनी कक्षाओं ने रुपए दिए। तो पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। देखो हुआ क्या, जो यहाँ पर एक प्रधानमंत्री राहत कोष ये बना है, इसमें क्या हुआ है, उन्होंने दान दिया है ताकि जो कोरोना के जो पेशेंट्स हैं उन लोगों की वो मदद कर सके, ठीक है। अब रिया ने क्या किया, जितने पैसे रिया ने दिए उसकी कक्षा में उतने ही बच्चों ने बराबर रुपए दिए जितने रिया ने दिए थे, ठीक है। साथ के साथ उसका जो विद्यालय है उसमें जितनी कक्ष कक्षाएं हैं, जितनी भी कुल कक्षाएं हैं उसके अंदर, उन्होंने कितने पैसे दिए जितने उसकी कक्षा के बच्चों ने दिए थे। <coughs> सॉरी, तो उसकी कक्षा के बच्चों ने तो उतने ही पैसे दिए थे ना जितने रिया ने दिए थे, तो फिर विद्यालय का भी वही सेम होगा। तो इसका मतलब यहाँ पर तीनों चीज सेम है। कौन कौन सी तीन चीज? माना रिया ने धनराशि कितनी दी, आर दी, ये माना है हमने, आप कुछ भी मान सकते हो यहाँ पर, ठीक है। अब धनराशि दान देने वाले बच्चों की संख्या, तो बच्चे तो बराबर ही थे, जितने रिया ने धनराशि दी थी उतने ही बच्चे थे उसकी कक्षा में, तो वो भी आर हो गया। अब धनराशि देने वाले कक्षाओं की संख्या, तो वो कक्षाओं की संख्या उतनी थी जितनी उसके बच्चों ने धनराशि दी थी, और उसके बच्चों ने कितने दिए यहाँ पर आर, तो वो भी आर हो गया, तो तीनों आर हो गए। और कुल कितने पैसे जमा हुए थे, थ्री थ्री सेवन फाइव। तो इसका मतलब मैं जब इन तीनों को गुना करूंगी तभी तो थ्री थ्री सेवन फाइव जमा होंगे। तो ये मेरा आ गया आर क्यूब और यहाँ पर आ गया थ्री थ्री सेवन फाइव, ठीक है। जैसे ही यहाँ से क्यूब हटा तो देखो यहाँ पर रूट लग गया, लेकिन ये रूट के अंदर यहाँ थ्री आएगा, क्यों? क्योंकि इस टाइम पे हम घनमूल की बात कर रहे हैं।
अब हम क्या करते हैं, इसके गुणनखंड कर लेते हैं। तो थ्री थ्री सेवन फाइव के जब आप गुणनखंड करोगे तो आपके पास तीन बार तो थ्री आएगा और तीन बार आपके पास फाइव आएगा। अब आपको पता है तीन तीन का एक जोड़ा बनाना है, उसके बाद बाहर निकालना है है ना? तो यहाँ पर एक थ्री बाहर आ जाएगा, एक फाइव बाहर आ जाएगा, इसका मतलब पंद्रह। तो इसका मतलब रिया ने कितने पैसे दान दिए थे? पंद्रह रुपए। तो कक्षा में धनराशि दे, दान देने वाले बच्चों की संख्या क्या है? बराबर ही होगी पंद्रह, ठीक है? और धनराशि देने वाले कक्षाओं की संख्या कितनी होगी? कितनी कक्षाएं होंगी? वो भी पंद्रह ही है। तो पंद्रह कक्षाओं ने, उसमें पंद्रह बच्चों ने पंद्रह रुपए दान किए, रिया ने भी पंद्रह किए, ठीक है? तो ये दो घटनाएं थी आपके पास, प्रिया की कक्षा की और रिया की कक्षा की। अब इसी पे आधारित ना आपके पास कुछ प्रश्न है, चलिए उनको देखते हैं। जैसे कि फर्स्ट में आपसे यहाँ पर कह रहे हैं, चौक के घनाकार डब्बे का आयतन 1728 घन सेंटीमीटर है, तो चौक के डब्बे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बताइए। देखो आपको ना एक चौक के डब्बे का क्या दे रखा है, आयतन दे रखा है 1728। आपको उस चौक के डब्बे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों चीजें बतानी है। सबसे पहली बात तो ये आकृति बनी है ना इसी की है। अब चौक घन के आकार का होता है ना, तो घन का आयतन होता क्या है? भुजा गुना भुजा गुना भुजा, तीनों भुजाओं का अगर मैं गुणनफल कर दूं तो मेरा आयतन आ जाता है, यही होता है ना। तो चलिए फिर हम वही यहाँ पर कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ चौक के डब्बे का आयतन। तो तीन बार भुजा गुना भुजा गुना नहीं लिख रही मैं, यहाँ पर भुजा का क्यूब लगा देती हूँ, एक ही बात है ना, दोनों दोनों चीज। अब ये मुझको दे रखा है वन सेवन टू एट, भुजा तो खैर मुझे नहीं पता, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर ही होगी इसकी, तो मैं भुजा निकाल लूंगी तो वो तीनों चीज मिल जाएंगी मुझे, है ना। अब जब जैसे ही मैंने यहाँ से क्यूब हटाया ना तो यहाँ पर रूट लग गया, लेकिन रूट के अंदर थ्री आएगा, ठीक है ना। बस अब आप इसके गुणनखंड कर लो, तो मैं यहाँ पर कर देती हूँ। तो इसके गुणनखंड हम करते हैं तो ये टू की टेबल में जाता है, तो यहाँ पर आ जाएगा एट सिक्सटी फोर, फिर ये टू की टेबल में जाता है तो फोर थर्टी टू, फिर ये टू की टेबल से अभी जा रहा है पूरा पूरा तो टू वन सिक्स, अभी भी टू की टेबल से जा रहा है तो one zero eight, one zero eight भी टू की टेबल में आता है फिफ्टी फोर पे, फिफ्टी फोर भी टू की टेबल में आता है ट्वेंटी सेवन पे। बस अब ट्वेंटी सेवन टू की टेबल में नहीं आता, ट्वेंटी सेवन आता है थ्री की टेबल पे, नाइन पे, ठीक है, ये भी थ्री की टेबल पे आता है, थ्री वन जाओ। तो यहाँ पर लिख लेते हैं इसके गुणनखंड सारे।
कितनी बार है two? One two three four five six, one two three four five six और थ्री है तीन बार, और यहाँ पर मैंने भुजा ही लिख रखा है, ठीक है। अब देखो आपको बताया कि तीन तीन के जोड़े बनेंगे, इन तीनों का एक जोड़ा, इन तीनों का एक जोड़ा और इन तीनों का एक जोड़ा। तो अब जब ये रूट से बाहर निकलेंगे तो एक एक ही तो आएंगे बाहर, तो एक टू आ गया, एक टू आ गया, एक थ्री आ गया, तो कितना आ गया टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व। तो इसका मतलब जो वो चौक बॉक्स है, ठीक है, चौक का जो डब्बा है, उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई और उसकी ऊंचाई, ये तीनों कितनी होंगी, ट्वेल्व सेमी, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर वन। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू आपके पास है, दीपक ने वृक्षारोपण समारोह में जितने पेड़ लगाए उसके दुगने पेड़ महेश ने लगाए और उसके चार गुना पेड़ सुनील ने लगाए। तीनों के लगाए गए पेड़ों का गुणनफल 4096 है। तो बताइए दीपक, महेश और सुनील ने कितने कितने पेड़ लगाए। देखो तीन जने हैं, कौन कौन, दीपक, महेश और सुनील। इन तीनों ने ना पेड़ लगाए हैं वृक्षारोपण समारोह में। अब कैसे कैसे लगाए, जितने दीपक ने लगाए हैं ना, महेश ने उसके दुगने लगाए हैं, और सुनील ने कितने लगाए उसके चार गुना। किसके चार गुना, महेश के या दीपक के? दीपक के, ठीक है। अब जो इन तीनों ने पेड़ लगाए हैं, अगर मैं उनका गुणनफल करूं तो वो मेरा आएगा 4096। तो फिर आप बताओ कि दीपक, महेश और सुनील ने कितने कितने पेड़ लगाए। तो आपको लग रहा है ये क्वेश्चन कुछ ऐसा है जो हमने अभी ये वाला किया था, प्रिया की कक्षा की घटना, ऐसा सही है ना ये? तो चलिए पहले हम यहाँ लिख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखती हूँ मैं इसको कि माना, खुद से ही मानना पड़ेगा क्योंकि तीनों के दे नहीं रखे। माना कि दीपक ने एक्स पेड़ लगाए, आप कुछ भी मान सकते हो एक्स की जगह, ठीक है। तो फिर महेश ने कितने लगाएंगे, इसके दुगने ही तो लगाए हैं। तो महेश ने टू एक्स पेड़ लगाए और सुनील ने कितने लगाए, इसके चार गुना। किसके चार गुना, दीपक के। तो फिर इसको चार से इंटू कर देते हैं, तो सुनील ने फोर एक्स पेड़ लगाए, ठीक है। अब इन तीनों का अगर मैं गुणनफल करूं तो कितना आने वाला है मेरा, 4096, यही आने वाला है। इंटू करते हैं, चलो फोर टू जाए तो एट हो जाएगा, एक्स को तीन बार करेंगे तो एक्स क्यूब हो जाएगा। अब ये एट मल्टीप्लाई का इधर आके डिवाइड का हो जाएगा, ठीक है ना। इसको जब मैंने डिवाइड किया ना तो मेरा एक्स क्यूब आ गया यहाँ पर फाइव वन टू। अब जैसे ही मैंने क्यूब हटाया ये रूट में चला गया, लेकिन यहाँ पर थ्री आएगा क्योंकि हम घनमूल की बात कर रहे हैं। अब इसके गुणनखंड करने पड़ेंगे, तो यहाँ पर करते हैं। तो ये टू की टेबल में आता है टू फिफ्टी सिक्स पे, टू फिफ्टी सिक्स टू की टेबल में आता है वन ट्वेंटी एट पे, वन ट्वेंटी एट टू की टेबल में आता है सिक्सटी फोर पे, सिक्सटी फोर टू की टेबल में आता है थर्टी टू पे, थर्टी टू टू की टेबल में आता है सिक्सटीन पे, सिक्सटीन टू की टेबल में आता है एट पे, एट टू की टेबल में आता है फोर पे, फोर टू की टेबल में आता है टू पे, और टू टू की टेबल में आता है वन पे। गिनने कितने आए? One two three four five six seven eight nine आए। तो चलिए लिख लेते हैं यहाँ पर। अच्छा यहाँ से इसको हटा दो क्यूब को, क्योंकि हमने वहां रूट लगा दिया ना, इसलिए हटा दिया मैंने। तो one two three four five six seven eight nine जोड़े बनाए, तीन तीन का एक जोड़ा बनेगा, इन तीनों का एक, इन तीनों का एक और इन तीनों का एक। अब जब ये रूट से बाहर निकलेंगे तो ये आएगा ना two into two into two, तो टू टू जा फोर टू जा एट। इसका मतलब दीपक ने कितने पेड़ लगाए? आठ पेड़ लगाए। महेश ने कितने लगाए? सोलह, ठीक है। और सुनील ने कितने लगाए? बत्तीस। अब वो यहाँ पर लिखना तो पड़ेगा, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ उसको। तो दीपक ने आठ पेड़ लगाए। पता चला ना आपको आठ कहाँ से आया? सिर्फ मैंने यहाँ पर एक्स का मान रखा है इसके अंदर और कुछ नहीं किया, ठीक है। महेश ने, अब देखो यहाँ पर टू एक्स है तो एक्स को टू से इंटू कर दो, सिक्सटीन, तो सोलह पेड़ लगाए, ठीक है। अब तीसरा रह गया कौन? सुनील, तो वो है फोर एक्स, तो फोर से इंटू कर दो, तो सुनील ने बत्तीस पेड़ लगाए, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर टू। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Question number three है, एक शहर के एक उत्पादन केंद्र में जितने कोरोना टीकों का उत्पादन एक घंटे में किया जाता है उतने ही कोरोना के टीके का मूल्य है और उतने ही उत्पादन केंद्र उस शहर में है। शहर के द्वारा एक घंटे में उत्पादित कोरोना के उत्पादित टीकों का कुल मूल्य दो करोड़ सत्तर लाख है। बताइए कि कोरोना के एक टीके का कितना मूल्य है और उस शहर में कितने उत्पादन केंद्र हैं एवं एक घंटे में एक उत्पादन केंद्र में कितने टीके का निर्माण होता है। सबसे पहली बात तो क्वेश्चन को समझते हैं। देखो आपको कह रहा है कि उत्पादन केंद्र है एक शहर में, ठीक है, जहां पर ये कोरोना के टीके बनते होंगे ना, उस वहां वो है। एक घंटे में जितने कोरोना के टीके बनते हैं ना, उतने ही एक टीके का मूल्य है, मतलब एक टीका उतने रुपए का है, दोनों बराबर है, ठीक है। और उतने ही उत्पादन केंद्र है उस शहर में, तो तीनों ही बराबर है। कौन कौन सी तीन चीज बराबर है यहाँ पर? कोरोना टीके का उत्पादन एक घंटे में वो, और कोरोना के एक टीके का मूल्य वो, और उत्पादन केंद्र उस शहर में, ठीक है। इन तीनों का, ये तीनों जो है बराबर है। अब वो कह रहे हैं कि एक घंटे में कितने बन जाते हैं, कितना मूल्य हो जाता है, दो करोड़ सत्तर लाख का। शहर द्वारा एक घंटे में उत्पादित कोरोना के उत्पादित टीकों का कुल मूल्य कितना है, दो करोड़ सत्तर लाख। अब आपको बताना है कि बताओ एक टीके का कितना मूल्य है, ठीक है, उस शहर में कितने उत्पादन केंद्र है और एक घंटे में कितने उत्पादन केंद्र में कितने टीकों का निर्माण होता है। तीनों चीज बतानी, तीनों चीज इक्वल ही तो है। अगर मैं एक निकाल दूंगी तो तीनों ही निकल जाएंगी, है ना। तो चलिए मान लेते हैं, अब कुछ निकालना है तो मानना पड़ेगा यहाँ पर। तो फिर से माना, क्या क्या माने, तीन चीजें हैं, तीनों को ही मानना पड़ेगा, ठीक है। तो एक घंटे में उत्पादन केंद्र में टीकों का निर्माण एक्स है, वो मान लेती हूँ मैं, ठीक है। तो माना एक घंटे में एक उत्पादन केंद्र में टीकों का निर्माण कितना है, एक्स है। तो फिर एक टीके का मूल्य भी एक्स ही होगा, है ना। एक टीके का मूल्य वो भी मेरा एक्स आएगा, और शहर में उत्पादन केंद्र वो भी मेरे एक्स होंगे। कुल उत्पादन केंद्र शहर में तो वो भी मेरे एक्स है। अब जब मैं इन तीनों को गुना करूंगी तभी तो मेरे को पता चलेगा कि वो दो करोड़ सत्तर लाख आया, है ना। तो वही मैंने यहाँ पर कर दिया, x into x into x, तो ये आ गया मेरा दो करोड़ सत्तर लाख। तो यहाँ पर आ गया एक्स क्यूब और ये आ गया दो करोड़ सत्तर लाख, ठीक है ना। अब जैसे ही यहाँ से क्यूब हटा तो यहाँ पर तो रूट लग जाएगा, लेकिन इसके अंदर थ्री आएगा, ठीक है। अब इसके गुणनफल करने, तो देखो अगर हम इसके गुणनफल करते हैं तो ये तो बहुत बड़ा है, गुणनखंड कैसे करेंगे इसके इतने बड़े के। तो आप इसको ना एक शॉर्टकट तरीके से करो। आप क्या करो, ट्वेंटी सेवन के निकाल लो, तो वो तो three into three into three होता है, ये तो हम आसानी से निकाल ही सकते हैं, ठीक है। अब देखो जीरो गिन लो कितनी है, one two three four five six, six है, तो तीनों के आगे दो दो लगा देते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब three hundred into three hundred into three hundred. अब इन तीनों का एक जोड़ा बन गया, तो x कितना आ गया, थ्री हंड्रेड, ठीक है ना। क्या क्या माना था x, यही सब माना था ना, लिख दो जो जो माना था आपने।
एक घंटे में एक उत्पादन केंद्र में 300 टीकों का निर्माण होता है, ठीक है। और एक टीके का, एक टीके का कुल मूल्य 300 है, ठीक है। उसके बाद तीसरी चीज थी, शहर में 300 उत्पादन केंद्र है। यही तीन चीज निकालनी थी और यही तीनों चीज हमने यहाँ पर निकाल दी, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन जो आपने अभी पीछे किया था ना, किसका था? प्रिया की कक्षा की घटना थी ना, नहीं रिया की कक्षा की घटना, ये इस पे पूरा इस पे आधारित था, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए। वर्कशीट नंबर 29 कंप्लीट हो गई। अब वर्कशीट नंबर 30 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.